तो चलो, अरे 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 भाई भाई भाई, जल्दी से जल्दी इसको बांध के लेकर चलता हूँ अपने रेंज में। इसके बाद जो दूसरा गाय है भाई उसको भी अपने को लेकर चलना पड़ेगा। तो स्वागत है आप सबका एक बार फिर से ranch simulator के ब्रांड न्यू एपिसोड में गाइज। और पिछले एपिसोड में भाई हमारा जो पिगी था वो काफ़ी ज़्यादा भगने की कोशिश कर रहा था, जिसकी वजह से अपन काफ़ी ज़्यादा ट्राई किया भाई उसकी उसको अपने पिगी बार्न हाउस के अंदर लाने के लिए, लेकिन फाइनली वो नहीं माना तो, तो उसको मारना पड़ा। और जो थोड़े बहुत एक दो पिगी और थे ना, तो उसको अपने ये काउ बार्न हाउस के अंदर अपन बंद कर चुके हैं। तो इसके अंदर अपन बंद कर चुके हैं, लेकिन उससे पहले आपको दिखा देता हूँ यहाँ का अंदर का जो टॉर्च है उसको जला के। और देखो इसमें ये पिगी के लिए मुझे जहाँ तक लग रहा है गाइस काफ़ी बड़ा ये फूड बाउल हो जाता है। तो पिगी इससे खाना खा पाएंगे कि नहीं खा पाएंगे वो मेरे को आइडिया नहीं है। तो मैं क्या सोच रहा था ना, यहाँ मैं अपने pigs वगैरह के लिए एक छोटा सा बार्न हाउस, मतलब छोटा सा फूड बाउल बना दूँ क्या। तो मैं क्या सोच रहा हूँ ना कि सबसे पहले अपने यहाँ पिगी वगैरह के लिए छोटा सा एक फूड बाउल वगैरह बना देता हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि हमारा जो पिगी है वो मर जाए बिना खाना पानी के, जो कि काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। तो मैं क्या सोच रहा हूँ, यहाँ एक छोटा सा फूड बाउल और वाटर बाउल बना देता हूँ। तो चलो ये रहा अपना पिगी का फूड बाउल और वाटर बाउल। यहाँ आके अपने पिगी वगैरह खाना वगैरह खा पाएंगे। तो उसको बनाने के लिए मेरे को चाहिए रहेगा भाई काफ़ी सारे वुडन प्लैंक। तो चलो इसमें लकड़ियाँ वगैरह मैं ठीक ठाक वुडन प्लैंक बना लेता हूँ जल्दी से जल्दी अपने जितने भी सारे पिगी हैं उनके फूड और वाटर बाउल्स बनाने के लिए। तो देखो इसमें चार से पाँच है और इसमें मतलब दो से तीन लकड़ियों के मेरे को वुडन प्लैंक बनाने पड़ेंगे। उसके बाद ये जितनी भी सारी लकड़ियाँ हैं ना गाइस, ये पूरा तो मैं फ़िलहाल वुडन प्लैंक बनाने ही वाला हूँ, लेकिन ये बाद में करेंगे। अभी फ़िलहाल बस ये दो से तीन लकड़ियाँ अपने की काम की है, जो कि अपने को फूड और वाटर बाउल बनाना पड़ेगा। तो चलो इसको, अरे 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 बाहर मत निकल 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 निकल, साला बाहर निकल गया, मर जाएगा बाहर तू। तो चलो ये बाहर भाग रहा था, इसको ला देता हूँ मैं अंदर जल्दी से। आजा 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 आजा। दरवाज़ा खुला नहीं कि जितने भी सारे गाय बैल पिगी वगैरह पूरा बाहर जाने के लिए ऐसे उतावले होते हैं भाई, जैसे अंदर इन लोग का बलि चढ़ाने वाला हूँ मैं। तो चलो ये रहा इसमें चार, और देखो इसमें पूरा खाना वगैरह भर चुका है, इसमें पानी वगैरह भर चुका है। तो अब अपने को टेंशन की बात नहीं है भाई। तो फाइनली तो अब मेरा अगला काम होने वाला है कि ये जितने भी सारे लकड़ी यहाँ इकट्ठा किया हूँ ना, इन सारे लकड़ियों से मेरे को वुडन प्लैंक बनाना है। तो उसके लिए मेरे को चाहिए कि अपना दोनों जो लग्जरी टेबल सॉ है वो काम करे। तो भाई देखो एक टेबल सॉ के अंदर अपने पास आधा लीटर फ्यूल है और दूसरे में फ्यूल ही नहीं है। तो चलो सबसे पहले मैं चले जाता हूँ फ्यूल स्टेशन, और वहाँ से जो अपना ये जेरी कैन है उसमें फ्यूल भर के लाऊँगा। और ये और एक जो पिगी है भाई वो बाहर ही घूम रहा है। तो चलो उसके बाद जल्दी से जल्दी गाइज मैं थोड़े बहुत और पैसे इकट्ठे करूँगा, फिर फाइनली अपने रेंच में बनाने वाला हूँ मैं काफ़ी सारे बिल्डिंग्स, जिसमें से एक बिल्डिंग रहने वाला है जो अपने जितने भी सारे हॉर्सेस रहेंगे ना, घोड़े वगैरह, उनके लिए बार्न हाउस बनाऊंगा। फिर फाइनली पाँच से छः पीसेस में मैं घोड़े खरीद के लाने वाला हूँ, क्योंकि अपने रेंच में गाइज जब तक घोड़ा नहीं रहता ना, जब तक अपने को मज़ा ही नहीं आता। तो चलो जल्दी से जल्दी अपने ये जेरी कैन में फ्यूल वगैरह भर के ला लेता हूँ अपने रेंच में। उसके बाद जो अपना टिम्बर मिल का काम है भाई उसको स्टार्ट करने वाले हैं। तो चलो अपने गाड़ी में ठीक ठाक फ्यूल है, तो अपने को चाहिए सिर्फ ये जेरी कैन में फ्यूल। तो आ जा भाई, जेरी कैन में अपन फ्यूल वगैरह भर देते हैं और अपन गाड़ी में भी थोड़ा बहुत फ्यूल वगैरह भर देंगे। तो ये रहा अपना लग्जरी टेबल सॉ। रुक जा भाई, रुक जा रुक जा। ये रहा अपना जेरी कैन. सबसे पहले मैं ये वाला टेबल सॉ में डालता हूँ और इसमें देखते हैं। तो चलो ये तो ऑलमोस्ट भर ही गया, तो उसको मैं बाद में कंप्लीट करते रहूँगा, लेकिन उससे पहले अपना सुअर है इसको धक्का देना पड़ेगा भाई। फिर से बाहर आ चुका है गाइस, ये काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रहा है भाई। मेरे को क्या लग रहा है कि थोड़ा बहुत दूसरा वाला बान हाउस बनाना पड़ेगा मेरे को अपने जितने भी सारे सुअर। अरे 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 फिर से भग गया भाई। तो गाइस फिर से मेरे को इसको मारना पड़ेगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता भाई कि ये लोग बाहर जाके काफ़ी ज़्यादा बच्चे वगैरह पैदा कर दे, जिससे हमारा रेंज पूरा सुअर ही सुअर भर जाएगा, जो कि मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता। तो चलो ये गाड़ी को लेकर सीधा चले जाता हूँ मैं अपने oil factory में, और oil factory में जाकर अपने को देखना पड़ेगा कि अपना ऑयल है वो कितना ज़्यादा प्रोड्यूस हुआ है। वैसे तो अभी अपने पास है गाइस चौदह सौ डॉलर, तो अपने को चाहिए करीबन दस हज़ार डॉलर, जो कि हमारा पहला टारगेट होने वाला है। तो चलो जल्दी से जल्दी मैं चले जाता हूँ अपने oil factory में, और oil factory में जाके तो ये रहा अपना oil factory. और भाई oil factory में गाइस मतलब फिर से रुक गया, 77 लीटर ऑयल जनरेट करने के बाद तो फिर से रुक गया है भाई ये। फिर से फिर से अपने को ये जेरी कैन में फ्यूल भर के लाना पड़ेगा और इसमें डालना पड़ेगा, तो फिर से ये चालू होगा। तो मैं क्या करता हूँ ना, सीधा अब पूरा ऑयल का टैंकर ही उठा के ला लेता हूँ भाई, जिससे हज़ार लीटर लाएंगे और अपने इसमें लगा देंगे, अटैच कर देंगे, जिससे जो अपना ये oil factory है वो कभी रुके ही ना। कहने का मतलब आराम से दस से पंद्रह दिन चले जाए। तो उसके लिए मेरे को चाहिए रहेगा काफ़ी सारे पैसे। तो उसका मुझे जहाँ तक याद है भाई, जो बड़ा वाला टैंकर होता है ना ऑयल का भाई, वो दो हज़ार डॉलर का आता है, वो भी खाली टैंकर, उसमें हज़ार डॉलर का फ्यूल डलवाओ, तो उसके लिए चाहिए रहेगा मेरे को पैसा। तो चलो जल्दी से जल्दी जिस जितने भी सारे अपने यहाँ ऑयल के बैरल है ना, उसको जल्दी से जल्दी भर देता हूँ और इसको ले जाके बेच दूँगा। तो ये इसमें हो गया पैसा। तो जल्दी से जल्दी ये सारे ऑयल बैरल को मैं भर देता हूँ और बेचने के लिए चले जाता हूँ अपने जनरल स्टोर। यहीं जस्ट बगल में वो जो वो जो दिख रहा है ना, वहीं चले जाऊंगा और उससे जो भी मेरे को पैसा आएगा भाई उससे मैं ख़रीदने वाला हूँ अपने oil factory के लिए एक Oil Tanker. वैसे मैं सोच रहा था गाइस कि अपने रेंच के लिए भाई अपने को Oil Tanker की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन भाई रेंच में इतना ज़्यादा अपने को ज़रूरत ही नहीं पड़ रही, दो जेरी कैन से अपना पर्याप्त काम हो जाता है। अपने को मेन ज़रूरत पड़ने वाला है भाई यहाँ के लिए, कहने का मतलब जो अपने oil factory के लिए। तो देखो पूरा ऑयल जितना भी सारा ऑयल यहाँ जनरेट हुआ था ना, पूरा अपन अपने बैरल्स वगैरह में भर दिए। तो मैं क्या करता हूँ, सीधा सारे बैरल्स को लेकर चले जाता हूँ जनरल स्टोर, जो राइट वाला आपको दिख रहा है वहीं, और मैं बेच देता हूँ जितने भी सारे बैरल्स अपने पास हैं ना। और मैं उम्मीद कर रहा हूँ भाई कि अपने ये वाली गाड़ी में भी वो बड़ा वाला टैंकर अपन अटैच करके ला लेंगे ना, तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा। अटैच बस हो जाए फिर अपना कोई दिक्कत नहीं होने वाला।
पता चल रहा है गाइस वो टैंकर को लाने के लिए अपने को ट्रैक्टर वगैरह ख़रीदना पड़ेगा तो अपना और काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। तो चलो सीधा मैं काफ़ी सारे ऑयल वगैरह को बेच देता हूँ और इसमें 360 तो सीधा 3800। तो फाइनली भाई अपने पास हो चुके हैं पाँच हज़ार दो सौ छिहत्तर डॉलर, यानी five two seven six dollar. तो सबसे पहले ये जितने भी सारे ऑयल बैरल हैं ना, सारे ऑयल बैरल्स को यहाँ अनलोड कर दूंगा और उस रुक जा रुक जा रुक जा। तो चलो जितने भी सारे ऑयल बैरल्स है सारे ऑयल बैरल्स को यहाँ निकाल देता हूँ और सीधा मैं चले जाता हूँ हार्डवेयर स्टोर। हार्डवेयर स्टोर में जाने के बाद मैं को ख़रीदना है बड़ा वाला फ्यूल टैंकर अपने oil factory के लिए। यहाँ चल के अपन ख़रीदते हैं सीधा जो बड़ा वाला अपना Oil Tanker है वो। तो कहाँ है Oil Tanker? ये जेरी कैन है, ये अट्ठारह सौ डॉलर का Oil Tanker. और मेरे को क्या-क्या ख़रीदना है वो सारा चीज़ मेरे को देखना पड़ेगा भाई। वैसे ये एनिमल ट्रेलर भी तो मेरे को ज़रूरत पड़ने वाली है, क्योंकि मेरे को काफ़ी सारे गाय बैल ख़रीदने पड़ेंगे, ख़रीद के ले जाने पड़ेंगे, जिसके लिए उसकी काफ़ी ज़्यादा मेरे को ज़रूरत होने वाली। तो और तो फ़िलहाल मुझे कुछ चीज़ ऐसा नहीं दिख रहा है। वैसे फार्मिंग का सामान भी अपने को ख़रीदना पड़ेगा उसको, लेकिन मैं क्या सोच रहा हूँ थोड़ा देर बाद में अपन ख़रीदेंगे भाई, जब अपने पास ठीक ठाक पैसा वगैरह हो जाएगा। तो फाइनली अपने पास बचे हैं अभी चार तीन हज़ार चार सौ छिहत्तर डॉलर, यानी थ्री फोर सेवन सिक्स। तो चलो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, ये जो अपना ट्रेलर है भाई इसको लेकर चले जाता हूँ सीधा गैस स्टेशन। और गैस स्टेशन में सबसे पहले मैं फ्यूल वगैरह डाल देता हूँ। और ये तो चलो यहाँ से अपन इसमें रिफ्यूलिंग करते हैं, ये रहा। अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कितना ज़्यादा पैसा अपने को लग, लगने वाला है। वैसे मेरे हिसाब से भाई हज़ार डॉलर के आसपास लगेगा। एक डॉलर का अपने को एक लीटर मिलता है, तो इसमें पूरा ह-, एक हज़ार लीटर फ्यूल आने वाला है। तो मुझे जहाँ तक लग रहा है एक हज़ार तो और अपने को आराम से पैसा लगने वाला है। तो फाइनली पूरा अपन फ्यूल वगैरह डाल चुके इसमें। तो चलो गाइस फाइनली ये फ्यूल टैंकर को लेकर चलता हूँ सीधा अपने oil factory में। और oil factory में जाके गाइस सीधा लगा देता हूँ अपने फ्यूल टैंकर का जो पाइप है उसको सीधा अपने oil factory में। अरे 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 भाई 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 ये क्या हो रहा है? ओ रुक जा भाई, बच गया बच गया बच गया भाई। तो फाइनली गाइस अपन फ्यूल वगैरह तो डला चुके हैं। और अगर ये रियल लाइफ होता ना तो अभी तक मेरा काम तमाम हो चुका होता। अगर मेरा रियल लाइफ का फ्यूल का टैंकर ऐसे फूटा होता ना तो भाई अभी तक मैं यमराज के साथ बैठ के चेस खेल रहा होता। तो चलो मैं क्या करता हूँ, ये जितने भी सारे इसका ताम झाम है ना इसको सुबह स्टार्ट करूँगा और सबसे पहले जाके मैं सो जाता हूँ। लेकिन उससे पहले यहाँ ये जेरी कैन का जो आधा फ्यूल है इसको डाल देता हूँ और इसको स्टार्ट करता हूँ जल्दी से जल्दी। तो चलो मैं सीधा चले जाता हूँ अपने ranch में और सबसे पहले तो मेरे को सोना पड़ेगा। और ये, ये रहा अपना ranch. तो इतना घूम के जाने का कोई मतलब नहीं है भाई, अपन शॉर्टकट भी तो आ सकते हैं। अगर तो अगर ये वाले गेम में भाई खुद के लिए अगर रास्ता वास्ता बनाने का ऑप्शन होता ना तो मैं आराम से बिना किसी देरी के रास्ता बना देता। इतना शॉर्टकट रास्ता बनाता ना भाई कि क्या बताऊं आप लोग को। तो चलो जल्दी से जल्दी मैं सो जाता हूं और सुबह उठ के मेरे को अपने oil factory में जाके जो अपना Oil Tanker है उसका जुगाड़ भी देखना पड़ेगा। तो चलो सुबह हो चुकी है, अब सीधा अपन चले जाते हैं अपने oil factory में, क्योंकि अपना जो ऑयल का टैंकर है भाई उसका अपने को जुगाड़ वगैरह करना पड़ेगा। मैं क्या सोच रहा हूँ, उसका जो पाइप है ना भाई सीधा अपने oil factory में लगा देता तो बिल्कुल भी अपने को टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं होती। और जुगाड़ देखेंगे गाइस उसका कि क्या जुगाड़ अपने पास निकल सकता है। तो फिलहाल तो अपना ये oil factory भाई वो ठीक ठाक चल रहा है सही सलामत। और मैं क्या सोच रहा था, इसका अगर ये जो पीछे का ये है ना भाई, अगर फटाफट इसमें सीधा लग जाता ना तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो जाता। जैसे इसमें अपना जो जेरी can लगता था वैसा सेम हूबहू लग जाता तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होता। तो चलो इसमें मैं भरता हूँ फ्यूल, और इसमें पचास लीटर का है तो आराम से चौबीस लीटर है, तो इसको कंप्लीट करना पड़ेगा अपने को, और बस ऑलमोस्ट भरने ही वाला है। बाकी सारा चीज़ मेरे को देखना पड़ेगा। वैसे भाई अपने पास फ्यूल की टेंशन तो नहीं है, क्योंकि एक हज़ार लीटर है भाई अपने पास फ्यूल वगैरह, और इसमें पचास लीटर ऑलमोस्ट हो चुका है। तो चलो ये वाले जेरी कैन में फिर से मैं ऐसे भर देता हूँ, क्योंकि इसका जो पाइप है भाई वो डायरेक्ट अपने oil factory में नहीं जा पा रहा है, इसलिए अपने को क्या करना पड़ेगा, ये जेरी कैन में पहले फ्यूल डालना पड़ेगा, उसके बाद जेरी कैन से अपने oil factory में ऐसे लगाना पड़ेगा। तो चलो इसमें तो फिलहाल ऐसे पचास लीटर ऑलरेडी है, इसमें ठीक ठाक मात्रा में अपने को काफ़ी ज़्यादा भर भर के बैरल्स के ऑयल मिल सकते हैं। और यहाँ से मुझे लगता है तो देखो माहौल तो भाई मौसम तो काफ़ी ज़्यादा ख़राब भी हो चुका है आज के डेट में। और मेरे को तो oil factory का जो काम है भाई वो तो अपन कर चुके हैं। अब यहाँ जाके देखते हैं शॉप में थोड़ा अपने को और कुछ ख़रीदना है क्या अपने रेंच के लिए, और क्या-क्या अपन ख़रीद सकते हैं। तो देखो अपने पास है भाई डेयरी काउज़ है, चिकन वगैरह भी अपन ख़रीद चुके हैं। एक मिनट, गोट अपने को बकरी नहीं खरीदे हैं अभी अपन अपने रेंच के लिए, इनके लिए तो भाई अपन बार्न हाउस वगैरह भी नहीं बनाए हैं। तो एक बास्केट वगैरह भी मेरे को ख़रीदना पड़ेगा, और कूलर तो है मेरे पास, पर्याप्त कूलर है, और पैन वगैरह भी मेरे को ख़रीदना पड़ेगा। लेकिन इसके लिए मेरे को चाहिए रहेगा दो से तीन काउज़ वगैरह, जिसमें अपन मिल्क वगैरह अपन निकाल पाएंगे, ताकि अपन जो चीज़ बनाने का अपना जो काम है भाई उसको जल्दी से जल्दी स्टार्ट कर पाएंगे। और देखो वाइट मोल्ड एक सौ पच्चीस डॉलर का, ब्लू मोल्ड जिससे अपने को काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट होता है भाई वो है दो सौ तीस डॉलर का भाई। ये साढ़े छः सौ डॉलर का चौबीस सौ अपने पास है। तो चलो दो पीसेस में मैं डेयरी काऊ खरीद लेता हूँ। डेयरी काऊ को भाई सीधा मैं लेकर चले जाऊँगा अपने रेंच में। तो देखो ये वाली गाड़ी में तो मैं नहीं लेकर चले जाता, तो चलो इनको सीधा बांध के लेकर चलता हूँ अपने रेंच में। और वैसे ये शॉर्टकट तरीके से अपन अपने रेंच में जाएंगे ना तो उतना ज़्यादा ताम झाम नहीं लगता और काफ़ी जल्दी अपन रेंच में पहुंच जाते हैं। तो चलो अरे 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 भाई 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 जल्दी से जल्दी इसको बांध के लेकर चलता हूँ अपने रेंच में। इसके बाद जो दूसरा गाय है भाई उसको भी अपने को लेकर चलना पड़ेगा। तो चलो आ जा भाई, आ जा माता। ये गाय होके भी इतनी आराम से दौड़ रही है और मैं टकला इंसान होके भी इतना फास्ट तरीके से दौड़।
तो चलो भाई पहला गाय को अपन पहुंचा चुके हैं, अब बारी है दूसरे गाय का। तो चलो यहाँ से शॉर्टकट अपन चले जाते हैं और जो हमारा दूसरा गाय है भाई उसको भी जल्दी से जल्दी ला लेते हैं। उसके बाद भाई अपने को मिल्किंग मशीन भी लेना पड़ेगा, क्योंकि अपने पास हो जाएंगे टोटल तीन काउज़ और तीनों काउज़ के अपने को काफ़ी ज़्यादा मिल्क वगैरह मिल सकते हैं। जैसे अपन सुबह और शाम मिल्किंग करेंगे ना तो ठीक ठाक आराम से जो अपना मिल्क कैन है भाई वो तो भर जाएगा। और मिल्क कैन भरेगा तो भाई अपन डायरेक्ट उसको रॉ मिल्क नहीं बेचने वाले, अपन बेचने वाले हैं उसके ब्लू मोल्ड चीज़ बना के, जो कि अपने को काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट देने वाला है। और जो अपना ranch का जो बिज़नेस है ना उसको काफ़ी जल्दी तरीके से ग्रो करने वाला है। तो देखो भाई अपने पास कितने सारे बिजनेस हो गए, अपने पास हो गया भाई oil factory, अपने पास हो गए भाई काउस बार्न हाउस, और अपने पास हो गए भाई चिकन बिजनेस भी अपना स्टार्ट कर चुके हैं। और उसके अलावा भाई अपन जो अपना पिगी का बिजनेस है भाई उसको भी स्टार्ट कर चुका है। रुक जा, बिल्कुल भी हमारे गाय को कुछ नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ हम उड़ा देंगे तुम्हारी गाड़ी को। और ये रहा, ये कौन सा, मुझे ऐसा लग रहा है बैंक वाला उसमें पैसा भर के ले जा रहा। अरे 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 आ जा आ जा आ जा आ जा आ जा। तो चलो जल्दी से जल्दी ये और जो अपना दूसरा गाय है भाई उसको भी लेकर चले जाता हूँ मैं अपने ranch में। उसके बाद फाइनली अपना जो ये गाड़ी यहाँ छोड़े है ना उसको लेने के लिए आ जाएंगे। आ जा आ जा आ जा आ जा आ जा, और इसको लेकर चलता हूँ यहाँ से, क्योंकि ये वाला जो अपना एरिया सबसे ज़्यादा सेफ है अभी। आजा आजा रे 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 भाई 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 आजा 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 महोदय आजा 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 रुको जा रुको जा रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा रुक। तो चलो ये सुअर को भी अपन ला लेते यहाँ से। और तो फाइनली गाइस जितने भी सारे काउज अपन परचेस किए थे ना, पूरा काउज वगैरह अपन खरीद के ला चुके हैं। और अपना काउ बार्न हाउस में दो चार सुअर जो पहले काफ़ी ज़्यादा बच्चे थे अपने घर से भग चुके थे अपनी मम्मी की वजह से, उसको भी अपन ला के काउ बार्न हाउस में छोड़ चुके हैं, क्योंकि जो हमारा पिगी बार्न हाउस है भाई वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर है और उसमें जा नहीं रहे जितने भी सारे अपने pigs वगैरह हैं वो उसके। तो चलो सीधा अपन चले जाते हैं अपने जनरल स्टोर, और जनरल स्टोर में जाके सीधा मैं जो अपनी गाड़ी वहाँ छुटी पड़ी है ना उसको ला लेंगे अपने ranch में। और बाकी का जो अपना काम है, जो अपना वुडन प्लैंक बनाने का काम है, उसको स्टार्ट करेंगे जल्दी से जल्दी। तो चलो भाई आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर देना, और, और कमेंट में बताना भाई कि अगला मेरे को और क्या चीज़ बनाना चाहिए अपने ranch में। तो मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।